एक गाव में गोपाल नाम का किसान रहता था, परिवार में उसकी पत्नी और दो बच्चे यही उसका संसार था, बुजारा करने के लिए वो अपने छोटी सी खेट में फसले उगाता था, और उन्हें बेच कर अपना और अपने परिवार के लिए दो वक्त का खाना जुटा पाता था, कहने को उसके पास इतना धन नहीं था लेकिन फिर भी वोल काफी खुश था, एक दिन दो पहर को वो अपनी पत्नी के साथ खेट पर खड़े होकर कह रहा था, हे भगवान, अगर बारिश हो जाए तो इस बार सभी किसानों की फसले अच्छी हो जाए, उसकी पत् जमीन पर नहीं गिरती, परिनाम ये होता है कि सभी किसानों की फसले बरबाद हो जाती है और सूखने लगती है, गोपाल की फसल भी पूरी तरह बेकार हो जाती है, ये देखकर गोपाल कहता है, हे भगवान, इस बार किसानों का बहुत नुकसान हुआ है, फसले पूरी तर रहनश्ट हो चुकी है, मैंने तो इस फसल और बच्चों की पढ़ाई के लिए करजा भी ले रखा था, अब मैं इस करजे को कैसे चुकाऊंगा, ये सुनकर गोपाल की पत्नी गोपाल को सहारा देते हुए कहती है, कोई बात नहीं, अब जो होना था वह तो हो गया, हमारी पास केवल दो ही रास्ते हैं, या तो मैं शहर जाकर थोड़े बहुत पैसे कमा लूँ या फिर खेट बेच दूँ, लेकिन मैं खेट बेचना नहीं चाहता क्योंकि हमारे पालन पोशन का यही एक मात्र सहारा है, बाद में गोपाल और उसकी पत्नी दोनों मिलकर गोपाल के शहर जाने को ही उच्चित समझते हैं, अगी सुबह गोपाल शहर जाने की तयारी करता है, वो अपनी पत्नी से कहता है, सुनो, मैं खाली हाथ शहर जा रहा हूं, कोशिश पूरी करूंगा कि कही अच्छा सा काम धूंड लूँ और थोड़ा बहुत पैसा कमा लूँ, जैसे अपना ध्यान रखिये और शहर जाकर पैसे कमाए, गोपाल के जाते वक्त गोपाल की पत्नी उसे कुछ पैसे देती है, ये देखकर गोपाल कहता है, ये पैसे कहां से आए, गोपाल की पत्नी कहती है, मैंने थोड़ा, थोड़ा करके ये पैसे जमा किये थे, अपने बुरे वक्त के लिए अब शायद इनका सही वक्त आ चुका है ये लीजिये रखिये गोपाल थिला उठाता है इसी में उन पैसों को रख लेता है और शहर के लिए रवाना हो जाता है शहर पहुंचकर वह काम धूंदना शुरू करता है लेकिन पूरा दोपहर काम की तलाश करते करते वह थक जाता है लेकिन काम नहीं मिलता है उसके बाद वहे एक बगीचे में जाकर पेल की छाव में बैख जाता है वही पास में दो जेग कत्रे आपस में बात कर रही होते हैं सुनबे चंगुल तीन दिनों से कोई भी मुर्गा हाथ नहीं लगा है लगता है इसके पास काफ ग्यारह हो जाना मालिक वह सब तो ठीक है लेकिन एक नौ ग्यारह नहीं नौ दो ग्यारह होना है बक्वास बंद कर और काम पर लग जा उनमें से एक जेब कत्रा गोपाल के पास जाकर उससे बात करने लगता है अरे शाम बाबू कैसे हो बड़े दिनों बात दिखाई दिये हो अरे भाई आप कौन मैं तो आपको जानता भी नहीं हूँ और मेरा नाम शाम बाबू नहीं मेरा नाम तो गोपाल है अरे हाँ तभी मैं कहूं कि मैं तुम्हारा नाम भूल रहा हूं अच्छा और बताओ क्या हाल है अरे क्या बताओ भाईया गाउ से शहर आया हूं काम की त अरे भाय लगता है पहचानने में गलती हो गई, चलो मैं चलता हूँ. अजीब लोग हैं शहर के, पहले खुद ही जान पहचान का दिखावा करते हैं और बाद में खुद ही अंदेखा करने लगते हैं. इतने में गोपाल की नजर अपने थेले की ओर पड़ती है लेकिन वहां गोपाल के पीछे से एक दर्ड भरी आवाज आती है, बचाओ. बचाओ. गोपाल उस आवाज को सुनते हुए पीछे मुलता है और देखता है कि वहां एक घायल व्यक्ति जमीन पर नीचे पड़ा हुआ है. उसके आसपास से लोग गुजर रहे हैं लेकिन कोई भी उसे सहा नहीं दे रहा है. गोपाल तुरंथ जाकर उस व्यक्ति को बैठाता है और उसकी घायल स्थिती को देखकर तुरंथ हॉस्पिटल ले जाने का इंतजाम करता है. हॉस्पिटल ले जाकर वो डॉक्टर से बात करता है. डॉक्टर साहब, इन्हें देख लीजे, ये बहुत घा और दर्द के मारे कराह रहे हैं। डॉक्टर उस व्यक्ति की हालत देखता है और कहता है। तुरंत इलाज शुरू करना होगा। इसके लिए तुम्हें कुछ पैसे काउंटर पर जमा करने होंगे। यह सुनकर गोपाल आश्चर्य में पढ़ जाता है और डॉक्टर से कहता है दॉक्टर साहब, आज सुबह ही में शहर आया हूँ काम की तलाश में लेकिन काम तो मिला नहीं उपर से मेरा थेला भी किसी ने चुरा लिया मेरे पास अब कोई पैसा नहीं है, मैं खुद भूखा भूखा काम की तलाश में इधर उधर घूम रहा था लेकिन तभी मुझे ये जमीन पर घायल पड़े दिखाई दिये और मैं इन्हें हॉस्पिटल लेकर आ गया डॉक्टर उस व्यक्ति का तुरंत इलाज शुरू कर देते हैं और कुछ समय बाद बाहर निकलते हैं तभी गोपाल अपनी जेब से एक पस निकालता है जो उसे घायल व्यक्ति को हॉस्पिटल लाते हुए उसकी जेब से गिरते हुए मिल गया था वो उसे डॉक्टर को दिखाते हुई कहता है ये लीजिए डॉक्टर साहब यह नहीं का पस है मैंने तो इसे खोला भी नहीं है देख लीजिए शायद इसमें पैसे हो डॉक्टर उस पस को चेक करता है तो उसमें बहुत सारे आईडी कार्ड और क्रेडिट कार्ड होते हैं जब डॉक्टर उनकी आईडी कार्ड को चेक करता है तो उसे पता चलता है कि यह तो शहर के सबसे अमीर आदमी है वो तुन्त गोपाल से कहता है अच्छा हुआ जो तुम इन्हें हॉस्पिटल लेकर आ गए तुम जानते हो यह शहर के सबसे बड़े आदमी है मुझे नहीं पता, मैंने तो अपना फर्ज निभाया है डॉक्टर गोपाल को शाबाशी देता है और कहता है कल सुबह इन्हें होशा जाएगा तुम कल सुबह आकर इनसे मिल सकते हो और वापस इलाज वाले कमरे में चला जाता है गोपाल रात भर उस गार्डन में ही सोता है और सुबह होते ही वह हॉस्पिटल वापस आ जाता है गोपाल डॉक्टर से पूचता है डॉक्टर साहब, अब इनकी तबियक कैसी है डॉक्टर कहता है अब बिल्कुल ठीक है तुम इनसे मिल सकते हो डॉक्टर उस व्यक्ति से गोपाल का परिचय कराते हुए कहता है ये गोपाल जी है इन्होंने ही आपकी जान बचाई है घायल स्थिती में यही आपको हॉस्पिटल लेकर आये थे ये सुनकर गिर्धर जी घायल व्यक्ति कहते हैं धन्यवाद मेरी जान बचाने के लिए तुम हो कौन और क्या करते हो तब ही गोपाल कहता है मैं गाउं से शहर आया हूँ एक अच्छे से काम की तलाश में लेकिन अभी तक मुझे कोई भी काम नहीं मिला है मेरे उपर करजा है मैं उस करच से मुक्त होने के लिए शहर पैसे कमाने के लिए आया हूँ गिर्धर जी यह सोच कर हिरान हो जाते हैं कि यह व्यक्ति इतनी परेशानी में होते हुए भी मुझे हॉस्पिटल लेकर आया वो कहते हैं मुझे यह जानकर बहुत अच्छा लगा कि इस समय में भी तुम जैसा अच्छा और इमानदार इंसान है एक काम करना कल मेरी चुट्टी है तो तुम कल सुबर ठीक इसी समय आना मेरे पास तुम्हारे लिए काफी अच्छा काम है गोपाल शुक्रियादा करते हुए वहां से चला जाता है और अगले दिन ठीक उसी समय हॉस्पिटल पहुँचता है हॉस्पिटल से वे दोनों गिर्धर जी के घर के लिए रवाना हो जाते हैं घर में प्रवेश करते वक्त गोपाल उनके एक बड़े से महल और बड़ी बड़ी गारिया देखकर हिरान रह जाता है और सोचता है कि यह व्यक्ति कितने अमीर होंगे गोपाल अंदर जाकर सोफे पर बैट जाता है तभी गिर्धर जी नौकर से उसके लिए पानी और खाने के लिए कुछ लाने को कहते हैं गिर्धर जी कहते हैं गोपाल तब तक तुम कुछ खापी लो तब तक मैं 15 मिनट में आता हूँ उद्धरन चिन है, गोपाल खापी कर थोड़ा आराम करता है तब ही गिर्धर जी आते हैं और कहते हैं, गोपाल, शहर के बाहर मेरी एक बड़ी फैक्टरी है जिसमें खेती से जुड़े उत्पात बनाए जाते हैं खाने पीने का कोई जंजट नहीं है, वहाँ पर तुम्हें खाने पीने को सब मिलेगा, रहने को घर मिलेगा, अगर तुम सहमत हो तो तुम इस काम को कर सकते हो गोपाल कहता है, ये तो मेरे लिए बहुत ही अच्छी बात है, वैसे भी मैं एक किसान हूँ, खेती बारी के बारे में मुझे बहुत अच्छी से पता है मैं इस काम को अच्छी से कर, पाऊंगा, गिर्धर जी कहते हैं, तुम चाहो तो अपने परिवार को भी यहां लाकर रह सकते हो गिर्धर जी गोपाल को कुछ पैसे देते हैं जिसे वो अपने कर्ज को चुका पाए फिर गोपाल गाउं जाता है और अपनी कर्जे को पूरी तरह चुका देता है और अपने परिवार के साथ शहर वापस लोट आता है गिर्धर जी गोपाल के दोनों बच्चों की पढ़ाई का खर्चा भी खुद ही उठाते हैं पर उनके खाने पीने का और रहने का खयाल भी रखते हैं गोपाल खूब मन लगा कर फैक्टरी में काम करता है और खुशी खुशी अपने परिवार के साथ रहता है आप गोपाल पूरी तरह आजादी महसूस करता है और अपने मालिक का शुक्रियादा करता है इस कहानी से आपने क्या सीखा नीचे कॉमेंट में हमें जरूर बताएं